महिला सुरक्षा और बेटी बचाओ जैसी बड़ी-बड़ी बातें करने वाली भारतीय जनता पार्टी और उनके नेता किस तरह से महिलाओं के साथ व्यवहार करते हैं, यह आपको हम दिखाने जा रहे हैं कि किस तरह से भाजपा के नेता अपनी ही महिला सहयोगी के साथ भरे मंच में घिनौनी हरकत करते हुए कैद हो गए। मामला tripura का है, जहां tripura के भाजपा सरकार के मंत्री मनोज कांति देव सार्वजनिक मंच पर अपनी एक सहयोगी एवं सामाजिक कल्याण और शिक्षा मंत्री संतना चकमा की कमर पर हाथ रखते हुए कैद हो गए। वीडियो में महिला मंत्री मनोज कांति देव का हाथ हटाती हुई दिख रही है। यह घटना कैमरे में कैद हो गई और इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री विप्लव देव भी उसी मंच पर मौजूद थे जहां ये घटना हुई। इस घटना पर कड़ी आपत्ति दर्ज करते हुए विपक्ष वाम दलों ने मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की है। हालांकि वहीं इस पूरे मामले पर bjp की ओर से लगातार सफाई दी जा रही है। tripura bjp की तरफ से कहा गया कि यह महज विपक्ष की ओर से किया जा रहा एक दुष्प्रचार है। वहीं जब कैमरे में कैद हुए मंत्री मनोज कांति देव से इस मामले पर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वीडियो से छेड़छाड़ हुई है। उन्होंने कहा कि एक मंत्री के रूप में मैं ऐसा नहीं कर सकता, वो भी जब प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री वहां मौजूद हो। वीडियो के साथ जित-, जिसने भी छेड़छाड़ी की है वह बेहद गिरी और घटिया मानसिकता का व्यक्ति होगा। मैं तो उस दौरान केवल आगे आना चाह रहा था। इस वीडियो को एडिट किया गया है। वहीं इस पूरे मामले पर वाम मोर्चा के संयोजक बिजन धर ने संवाददाताओं से कहा, जिस मंच से प्रधानमंत्री मोदी, मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव और अन्य लोग जनसभा संबोधित कर रहे थे, उस मंच पर एक महिला मंत्री को गलत तरीके से छूने के लिए मनोज कांति देव को बर्खास्त कर गिरफ्तार कर लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि अलग-अलग सोशल मीडिया साइट्स पर यह सार्वजनिक रूप से देखा गया है कि देव ने समाज कल्याण और सामाजिक शिक्षा मंत्री संतना चकमा की कमर पर हाथ रखा था। चकमा एक युवा आदिवासी नेता है। उन्होंने कहा, देव ने tripura मंत्रिमंडल की एकमात्र महिला मंत्री के शील, पवित्रता और मर्यादा को सार्वजनिक मंच पर नुकसान पहुंचाया है, जहां प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और अन्य महत्वपूर्ण व्यक्ति मौजूद थे।
मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के केंद्रीय समिति के सदस्य धर ने दावा किया है कि 11 महीने पहले tripura में भाजपा में सत्ता आने के बाद यहां के कई युवा और अधेड़ महिलाओं के साथ दुष्कर्म हो रहा है, उनकी हत्या हो रही है। वहीं सार्वजनिक मंच पर हुआ यह मामला बेहद निंदनीय और दंडनीय है। कुछ आदिवासी दल भी मंत्री के इस्तीफे और उनकी गिरफ्तारी की मांग को लेकर जल्द ही आंदोलन करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं भाजपा प्रवक्ता नेबुंद भट्टाचार्य ने सभी आरोपों को गलत बताते हुए कहा कि भाजपा सरकार के खिलाफ कोई मुद्दा नहीं मिलने के बाद वाम मोर्चे ने अब झूठे और बिना मतलब के मुद्दों पर भाजपा मंत्रियों का चरित्र हनन करना शुरू कर दिया है। वीडियो की पूरी सच्चाई क्या है, इसकी अभी पड़ताल चल रही है। वीडियो में यह साफ दिख रहा है कि कैसे भाजपा के मंत्री ने महिला मंत्री के कमर पर हाथ रखा और महिला ने उनका हाथ हटा दिया। सच्चाई कुछ भी हो, पर भाजपा के मंत्री के द्वारा सरेआम खुले मंच पर ऐसी हरकत करना सच में बेहद निंदनीय और दंडनीय है।
नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।